नमस्ते दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बहुत ही प्यारा सिंपल सा डेली वेयर का thushi design long mangalsutra बनाने वाले हैं। इसको बनाने के लिए मैंने ये तीन सुई लिया है, ग्यारह नंबर की सुई है, स्क्रू लिया है, प्लेन काले मोती लिए हैं लगभग सात एम एम, प्लेन गोल्डन मोती लगभग चार एम एम, प्लेन काले मोती लगभग दो एम एम है। कैंची, इंच टेप, लाइटर और नायलॉन का धागा लिया है। तो सबसे पहले हम इंच टेप की सहायता से धागे को माप लेंगे। इस तरह से एक मीटर तक धागा माप लिया मैंने और अब रील में से कट करके अलग कर लेंगे। इस तरीके से हमें और पांच धागे लेने हैं, तो सब मिला के ये छः धागे हो जा हो जाएंगे हमारे। तो एक एक मीटर के छः धागे लेने हैं हमें। तो यहाँ पे छः धागों को एक साथ कर लेंगे और जहाँ एक कटा हुआ सिरा आ रहा है ना, यहाँ पर हम गांठ लगा लेंगे। इस तरीके से हमें दो तीन गांठ लगा लेने हैं। ऐसा गांठ लगाना है जो कि पेच के अंदर आसानी से बैठ जाए, ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। और इस गांठ को लाइटर की सहायता से या माचिस की सहायता से सेक लीजिए और कि जो इसका एक्स्ट्रा भाग है ना, जो वो चिपक जाए आपस में और इस तरह से गांठ ना खुले। अब हम दूसरे छोर पे चले आएंगे और इधर हम धागे को सुई में डालेंगे। तो इस तरह से हमें तीन तीन धागे एक सुई में डाल लेने हैं। जी हाँ, हमें तीन धागे डालने हैं। तो हमें क्या करना है, मैंने पहले तीन धागे डाल लिए हैं एक सुई में। अब इस तरह से मैं दूसरे सुई में इन धागों को डाल के दिखाऊंगी। तो सबसे पहले एक धागे को थोड़ा सा गीला करके और सुई में डाल लीजिए। ये आसानी से चला जाता है, एकदम आसानी से चला जाता है। एक धागे को डाल लेंगे और उसको पकड़ के नीचे की तरफ थोड़ा सा खींच लेंगे। दोनों धागों को, मतलब जो सुई के दोनों साइड में धागे चले आएंगे ना, उसको पकड़ के नीचे की तरफ खींच लेंगे। फिर दूसरा धागा डाल लेंगे, उसको भी दोनों तरफ से नीचे पकड़ के खींच लेंगे, सुई के साथ पकड़ लेंगे और फिर इसी तरह से अब तीसरा धागा डाल लेंगे। अब हम आप देख सकते हैं, मेरे बताने के हिसाब से ना समझ में आए तो आप देख के भी समझ सकते हैं। इस तरह से हमारे तीनों धागे आसानी से चले जाएंगे सुई में और धीरे धीरे इस धागे को खींच लेंगे इस तरह से, आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि स्क्रू डालेंगे। तो स्क्रू डालने से पहले एक छोटा मोती डालेंगे एक सुई में और स्क्रू का एक भाग डालेंगे। तो दोनों सुई को एक साथ करके हमें स्क्रू का एक भाग डाल लेना है इस तरह से। और स्क्रू को खींच के और जो गांठ है ना स्क्रू के अंदर अच्छे से फिट बिठा लेंगे अंदर। अब फिर यहाँ पे हम एक जगह पे इसको फिक्स कर लेंगे ताकि हमें पिरोने में आसानी रहे, जो मोती पिरोए वो आसानी से, मतलब इधर उधर ना हो और आसानी से हम मोती को पिरो ले। तो इस तरह से अब मैं क्या कर रही हूँ कि ना लड़ी में से ही डायरेक्ट मोतियों को पिरो ले रही हूँ। तो हमें पंद्रह इंच तक ये लंबा चाहिए mangalsutra, ये डोरी जो, तो इस तरह से हमें पंद्रह इंच तक इन मोतियों को डाल लेना है इन ल, इस लड़ियों में। तो पहले एक लड़ी में डाल लेंगे, फिर दूसरे लड़ी में इस तरह से डाल लेंगे। मैं माप के भी दिखा रही हूँ, ये हमारे मोतियों की लंबाई पंद्रह इंच तक है। इसी तरह से पंद्रह इंच तक दूसरे लड़ी में भी मोतियों को डाल लेंगे। और फिर यहाँ पे अब हम क्या करेंगे कि दोनों सुई को एक साथ करके जो ये मैंने प्लेन काले वाले मोती लिए हैं ना, बड़े साइज़ वाले, वो डाल लेंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है ना कि अब हमें यहाँ पे तीन लड़ी बनानी है। तो जो हमने तीन तीन धागे डाले हैं ना दोनों सुइयों में, उसमें से एक एक धागा निकाल लेंगे। एक एक धागा निकालने के बाद ना इन धागों को हम जो ये तीसरी वाली सुई लिए हैं उसमें पिरोएंगे। अब तीनों सुइयों में दो दो धागे हो जाएंगे यहाँ पे, क्योंकि पहले मैंने दो सुइयों में तीन तीन धागे डाले थे। अब दोनों सुइयों में से एक एक धागा निकाल लिया है और इस तीसरे वाली सुई में एक एक धागा डाल लेंगे अब। तो यहाँ पे अब तीनों सुइयों में ना दो दो धागे हो जाएंगे। मैंने दो दो धागे इसलिए डाल के रखे हैं ना यहाँ पे, चाहती तो एक एक धागे से भी बना सकती थी, लेकिन एक एक धागा कमज़ोर रहता है तो जल्दी टूट सकता है, तो मैंने दो दो धागे का यहाँ पे लड़ी बनाया है। और हमें यहाँ पे जो पहले काले वाले मोती डालने हैं ना, वो भी दो लड़ी का रखना है। और आगे यहाँ पे हमें जो thushi बनाना है ना, गुच्छे टाइप का डिज़ाइन, उसमें यहाँ पे तीन लड़ी रखनी है। तो इसलिए मैंने पहले वैसा कर लिया कि तीन तीन धागे एक साथ करके दो लड़ी तैयार कर लिए। बाद में आगे आने के बाद यहाँ पे जहाँ पे हमें यहाँ पे डिज़ाइन बनाना है वहाँ पे मैंने दो दो धागे करके यहाँ तीन लड़ी तैयार कर ली। तो आप देख के भी समझ सकते हैं, मेरे बताने के हिसाब से ना समझ में आए तो। और तीनों धागों में मैंने क्या, तीनों सुइयों में पाँच पाँच ये जो गोल्डन मोती है ना वो डाल लिए। और फिर अब तीनों सुइयों को एक साथ करके और एक गोल्डन मोती डाल लेना है हमें। तो अगर तीनों सुई में एक साथ ना जाए गोल्डन मोती तो आप एक सुई में डालिए और दो सुई बाद में से उसमें से पास कर लीजिए, तो ऐसा भी हो सकता है। फिर से अब यहाँ पे पाँच पाँच गोल्डन मोती डाल लेंगे हम, और फिर सुइयों को एक साथ करके और फिर एक गोल्डन मोती डाल लेंगे तीनों सुइयों को एक साथ करके। और फिर से पाँच पाँच गोल्डन मोती डाल लेने हैं तीनों धागों में, तीनों सुइयों में। इस, इस तरह से यहाँ पे तीन लड़ी हो जाएंगी। यहाँ पे जो डिज़ाइन बनेगा ना ये तीन लेयर का हो जाएगा, जो ये thushi यहाँ पे डिज़ाइन बन रहा है वो। और फिर यहाँ पे लास्ट में अब तीनों सुई को एक साथ करके हमें ये जो काले प्लेन मोती लिया है ना मैंने, उससे डाल लेना है। फिर से अब हम यहाँ पे दो लड़ी बनाएंगे, तो इसके लिए अब फिर से एक सुई को निकाल देंगे, और क्योंकि यहाँ पे दो ही लड़ी रखना है तो फिर जो सुई में से दो धागे निकालेंगे ना तो एक एक धागा और जो दो सुई हैं उनमें डाल लेंगे। जैसे पहले यहाँ पे दो लड़ी बनाए थे ना काले मोतियों की, वैसे ही यहाँ पे लड़ी बनानी है, तो इस इसलिए फिर से हमें ऐसा करना पड़ेगा। तो इस तरह से एक लड़ एक सुई में तीन धागे हो जाएंगे, फिर दूसरे सुई में भी तीन धागे हो जाएंगे, और जो एक सुई था उसको बाहर कर दिया मैंने, तो यहाँ पे तीन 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 धागे की एक लड़ी बन जाएगी। और पंद्रह इंच तक इन मोतियों को दोनों लड़ियों में डाल लेंगे।
आप देख सकते हैं। अगर आपको इससे भी लंबा चाहिए मंगलसूत्र तो आप इन धागों की लंबाई बढ़ा के लीजिए तो और भी लंबा बन जाएगा आपका मंगलसूत्र और मोती उसके हिसाब से और बढ़ा लीजिए। तो फिर यहाँ पे मैंने दोनों सुइयों को एक साथ करके स्क्रू डाला है, स्क्रू का एक भाग, और फिर एक सुई में एक छोटा मोती डाल लिया ताकि जब गांठ लगाए हम तो गांठ खींच के ना निकले। अब सुई को निकाल के और गांठ लगा लेना है। दो तीन गांठ लगा लेंगे हम अपने हिसाब से, और जो एक्स्ट्रा धागा होगा ना उसे कट करके और गांठ को सेक लेंगे। बहुत ही प्यारा और सुंदर डिज़ाइन है। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही सुंदर सुंदर वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके भी बताइए कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। इस मैंने इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा धागा भी रहने दिया है ताकि इसमें बाद में ऐठन ना पड़े। मैंने जो यहाँ पे आर्टिफिशियल गोल्डन मोती यूज़ किए हैं ना, आप उसकी जगह पे गोल्ड वाले भी मोती यूज़ करके बना सकती हैं। यहाँ पे हमें सैंतालीस गोल्डन मोती लगेंगे या गोल्ड के मोती लगेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।